सभी दोस्तों को जय हिंद, वंदे मातरम। तो दोस्तों आज हम आप लोगों को इस वीडियो में CISF Tradesman सात सौ सतासी पोस्टों में कितने स्टूडेंट ऑनलाइन अप्लाई किए, क्योंकि इसका लास्ट डेट 20 दिसंबर 2022 ही था। आप अपना फॉर्म स्टेटस कैसे चेक करेंगे, क्या आपका फॉर्म रिजेक्ट या एक्सेप्ट हुआ, कैसे चेक करना है, इस वीडियो में हम आप लोगों को बताएंगे। फिजिकल में क्या-क्या होगा और फिजिकल के नियम में एक बदलाव किया गया है जो आज हम आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाले हैं। हाइट में, चेस्ट में, वजन में यदि आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाता है, रिजेक्ट कर दिया जाता है, तो आप कितने दिन तक अपील कर सकते हैं सीआईएसएफ के पीठासीन पदाधिकारी को, जो फिजिकल के पीठासीन पदाधिकारी होते हैं। तो सारी चीजें इस वीडियो में हम बताने वाले हैं। और फिजिकल कितना किलोमीटर होगा, ट्रेड टेस्ट कैसे होगा, ट्रेड टेस्ट कब होगा, सारी चीजें आज हम आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो आप लोग बिना स्किप किए हैं इस वीडियो में बने रहिए। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा और एक प्यारा सा कमेंट जय हिंद जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। सबसे पहले बता दें कि CISF Tradesman सात सौ सतासी पोस्टों में फर्स्ट जो फेज है उसमें आप लोगों को फिजिकल होगा, ट्रेड टेस्ट होगा, डॉक्यूमेंट होगा। फर्स्ट प्रोसेस जो फिजिकल का है, जब आप फिजिकल सेंटर पे जाइएगा तो सबसे पहले आपका पीएसटी होगा, मतलब आपका फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट, पहले आपका हाइट होगा, फिर आपसे एक फॉर्म भरवाया जाएगा, फिर आपको बैच बना के रनिंग करवाया जाएगा। जो रनिंग आप लोगों को बॉयज के लिए 1600 मीटर 6 मिनट 30 सेकंड में और फीमेल के लिए 800 मीटर रनिंग है, जिसमें कुक, सफाई वाला, सफाई कर्मचारी और इत्यादि जितने भी पोस्ट है सभी शामिल है। समझ गए दोस्तों। अब बात करते हैं, एक बड़ा बदलाव किया गया है और इसके बाद हम बताएंगे कि कितने स्टूडेंट ने सात सौ सतासी पोस्टों के लिए ऑनलाइन अप्लाई किए हैं। तो दोस्तों बता दें कि पहले भर्ती में ऐसा होता था कि यदि आपको रिजेक्ट किया जाता था तो आप पीठासीन पदाधिकारी को अप्लाई नहीं कर सकते थे कि हमें हाइट में, चेस्ट में या वेट में रिजेक्ट किया गया है। लेकिन बता दें CISF Tradesman में ऐसा आप कर सकते हैं। CISF Tradesman सात सौ सतासी पोस्टों में वजन में किसी को डिस्क्वालीफाई नहीं किया जाएगा, ये नोटिस में बता दिया गया है। वजन में डिस्क्वालीफाई केवल आपको मेडिकल में ही किया जाएगा। यहां पर जो रिजेक्ट और डिस्क्वालीफाई होंगे स्टूडेंट वह फिजिकल में, जैसे रनिंग, चेस्ट और डॉक्यूमेंट में। यदि आपका हाइट में, चेस्ट में यदि आपको डिस्क्वालीफाई किया गया है तो आप तुरंत, जैसे आप सेंटर पे हैं आपको वहां पर डिस्क्वालीफाई किया गया, आप तुरंत वहां के पीठासीन पदाधिकारी को अप्लाई कर सकते हैं, बोल सकते हैं कि सर हमें डिस्क्वालीफाई किया गया है, हमें एक बार पुनः चेक किया जाए। तो ऐसा रूल सीआईएसएफ के जो ट्रेड्समैन का नोटिस है उसमें नीचे लिख दिया गया है कि आप वहीं पर उस पदाधिकारी को बोल दीजिए कि हमको पुनः चेक किया जाए, तो आपको पुनः चेक, यदि आप योग्य होंगे तो आपको फिर से रख लिया जाएगा, यदि आप अयोग्य घोषित कर दिए जाएंगे तो आपको उसी समय बाहर निकाल दिया जाएगा एक रिजेक्शन स्लिप देकर, जो सीआईएसएफ फायरमैन में दिया गया था। अब बात करते हैं कि सेकेंड प्रोसेस इसका एग्जाम होगा और इसका फर्स्ट प्रोसेस में जो फिजिकल में जो स्टूडेंट पास हो जाएंगे उन्हीं का ट्रेड टेस्ट होगा। ट्रेड टेस्ट के लिए हम अलग से एक वीडियो बनाएंगे जिसमें सारी चीज़ें हम आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप बता देंगे। और ट्रेड टेस्ट में आप लोगों को तो पता ही है कि आप जिस भी ट्रेड से हैं उस ट्रेड से आपको यहाँ पर सवाल पूछा जाएगा, आपसे रोटी बनवाया जाएगा, यदि आप सफाई वाला से हैं तो आपको सफाई करवा जाएगा। अब बात करते हैं कि कितने स्टूडेंट इसमें फॉर्म ऑनलाइन अप्लाई किए, क्योंकि इसका जो लास्ट डेट था वह 20 दिसंबर ही था दोस्तों। तो दोस्तों बता दें कि CISF Tradesman में समझ लीजिए कि बहुत कम स्टूडेंट ऑनलाइन अप्लाई किए हैं, क्योंकि CISF Tradesman जब भर्ती चल रही थी तो इधर बीएसएफ का, समझ गए, इधर बीएसएफ का जो ट्रेड्समैन का था उसका चल रहा था, हेड कांस्टेबल का चल रहा था, एसएससी जीडी का चल रहा था। तो बहुत सारे स्टूडेंट इसमें ऑनलाइन अप्लाई नहीं किए। कम से कम इसमें दो लाख दस हजार या दो लाख पंद्रह हजार स्टूडेंट ऑनलाइन अप्लाई किए हैं, ये एक्सेप्टेड है। इससे ज़्यादा स्टूडेंट ऑनलाइन अप्लाई नहीं किए हैं। समझिए हम दो लाख समझ लीजिए, मान के चलिए एक्सेप्टेड है कि दो लाख से ज़्यादा स्टूडेंट ऑनलाइन अप्लाई नहीं किए हैं CISF Tradesman सात सौ सतासी पोस्टों में, जिसमें फिजिकल में बच्चे छटेंगे, हाइट में बच्चे छटेंगे, चेस्ट में बच्चे छटेंगे और ट्रेड टेस्ट में बच्चे छटेंगे। तो दोस्तों बहुत मौका है आपके साथ, तैयारी में लग जाइए। और जैसे ही इसका कोई एडमिट कार्ड किया जाए फिजिकल का नया अप टू डेट आता है तो हम आप लोगों को फटाफट बता देंगे इसी चैनल पर, तो सब्सक्राइब कर लीजिए। और दोस्तों बहुत खुशखबरी है कि बहुत कम बच्चे इसमें ऑनलाइन अप्लाई किए हैं, तो तैयारी में लग जाइए। कंपटीशन बहुत कम है सात सौ सतासी पोस्टों के लिए और ट्रेड्समैन की भर्ती है। तो मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक।